हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CPT in friends YouTube channel पर। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है introduction of screw plunger type injection moulding machine. तो जय श्री कृष्णा दोस्तों, स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। It is a similarly to plunger plunger machine except that a screw used for plasticizing. ये जो मशीन है वो प्लंजर प्लंजर टाइप जो मशीन है उसी के सिमिलर, उसी के समान है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जो प्लास्टिसाइज करने के लिए हम स्क्रू का यूज़ करते हैं, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे डबल प्लंजर रहते हैं प्लास्टिसाइजिंग के लिए भी और इंजेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर हम स्क्रू का यूज करते हैं मटेरियल को प्लास्टिसाइज करने के लिए, मटेरियल को मेल्ट करने के लिए। Here the screw extrusion system is used to melt the material and to transport it to front of the screw for injection. यहाँ पे क्या होता है, एक स्क्रू का यूज किया जाता है जो मेटल को मेल्ट करता है और इसको ट्रांसपोर्ट करता है। जो फ्रंट का मतलब आपका बैरल रहेगा उसमें आपका ट्रांसफ़र कर देगा मेटल को, और वहाँ से क्या होगा, मेटल को इंजेक्ट किया इंजेक्शन किया जाएगा। तो इसके एडवांटेजेस क्या हैं, colour change can be handle in shorter time, यानी कि यहाँ पे अगर हमें कलर चेंज करना है तो हम कम टाइम में कलर को चेंज कर सकते हैं। वेटर मिक्सिंग, मिक्सिंग अच्छा होता है क्योंकि यहाँ पे स्क्रू का यूज किया गया है, वहाँ पे हमारा प्लंजर रहता था, तो यहाँ पे स्क्रू रहता है, इसके लिए जो मिक्सिंग रहता है मटेरियल का वो अच्छा रहता है। High injection pressure is available, यहाँ पे इंजेक्शन प्रेशर भी ज़्यादा रहता है। इसके बाद में डिसएडवांटेजेस की बात करेंगे तो required two cylinder and two set of heat controls, यानी कि यहाँ पे क्या है, दो हमें सिलेंडर चाहिए और दो हमें हीट कंट्रोलर चाहिए, क्योंकि दोनों में भी हीटिंग देना पड़ेगा, और एक हम स्क्रू में रहेगा सिलेंडर और एक रहेगा आपका प्लंजर में, जो यानी कि इंजेक्ट करेगा। More difficult to clean, clean करने के लिए प्रॉब्लम्स होता है, डिफ़िकल्ट रहता है, क्योंकि होता क्या है, स्क्रू में जो मेटल लगा हुआ रहेगा, जब हम कलर चेंज करेंगे उस टाइम में जब उसको क्लीन करना पड़ेगा, तो उस टाइम में क्या है कि वो उसको क्लीन करने के लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट रहता है। Longer cycle time than reciprocating screw type machine, यानी कि इसका जो साइकिल टाइम रहेगा वो रेसिप्रोकेटिंग टाइप का जो स्क्रू है, सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी का जो मशीन है, उससे अधिक रहेगा। यहाँ पे इमेज दिखाया गया है screw plunger type injection moulding machine का। तो आप देख रहे हैं ऊपर का जो बैरल है वहाँ पे स्क्रू का यूज किया गया है, और यहाँ पर जो नीचे का बैरल है उसमें प्लंजर का यूज किया गया है। तो यहाँ पे और भी बहुत सारा इमेजेस दिखाया गया है। तो होता क्या है, जो ऊपर हमारा हॉपर रहेगा, हॉपर मटेरियल फीड होगा फर्स्ट बैरल में, जहाँ पे स्क्रू का यूज़ किया गया वहाँ पर मटेरियल प्लास्टाइज होगा, मेल्ट होगा, और उसके बाद में उसको ट्रांसपोर्ट करेगा सेकंड बैरल में, जहाँ पर वो मटेरियल स्टोर होगा, और इसके बाद में वो प्लंजर के द्वारा मोल्ड में इंजेक्ट हो जाएगा। तो इसमें होता क्या है दोस्तों, ये मतलब प्लंजर प्लंजर के बाद में इसको डेवलप करके इस मशीन को बनाया गया, जो कि काफ़ी अच्छा इसका प्लास्टिसाइजिंग जो था वो काफ़ी अच्छा हो गया था, क्योंकि पहले प्लंजर का यूज होता था, यहाँ पे स्क्रू का यूज़ किया। इसके लिए हमारा जो मटेरियल है वो मेल्ट जो है बहुत अच्छा हो रहा था।
इसके बाद में हम इसमें मतलब काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट बना पा रहे थे, जैसे कि मतलब हमारा मटेरियल जब मेल्ट अच्छा होगा तो प्रोडक्ट में फिनिशिंग अच्छा आएगा, शाइनिंग आएगा, तो यानी कि काफ़ी अच्छा काम किया ये मशीन। ठीक है, तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। और अभी नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो हम जो बनाएंगे वो है reciprocating type screw injection moulding machine. तो वीडियो को दोस्तों लाइक करें, कमेंट करें और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।